नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Targetwithvikash में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं UP triple C forest guard का प्रैक्टिस सेट नंबर एक, रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट है ये, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। काफ़ी लोग कमेंट्स करते हैं कि मैं जीएस का प्रैक्टिस सेट अपलोड कर रहा था और हिंदी का प्रैक्टिस सेट अपलोड कर रहा था। काफ़ी लोग कमेंट्स करते हैं कि सर रीजनिंग का भी प्रैक्टिस कराइए, तो मैंने उनके लिए, वो बच्चों के लिए लेके आया जो कंटिन्यू वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, और बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, फॉरेस्ट गार्ड में जी जान से सिलेक्शन लेना ही चाहते हैं, बिल्कुल अपनी पूरी मेहनत झोंक रहे हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बनाया गया है। ये बहुत ही मेहनत से बनाया गया वीडियो। आपको अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप एक बार लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट्स करिएगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि रीजनिंग का जो आपका लेवल एग्जाम का है फॉरेस्ट गार्ड का यानी वन रक्षक का, तो इसमें आपका किस लेवल की रीजनिंग पूछी जा रही है, उसी लेवल की तैयारी आपकी रीजनिंग करना। तो यहाँ पे आज इनकी रीजनिंग कंप्लीट हो चुकी है, तो अपने आप को यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि रीजनिंग अपनी तैयारी कितनी है रीजनिंग की। तो जाँच लो अपनी तैयारी को, यहाँ पे लोगो लगाया गया सिंबल है, तो ये समझ लीजिए अगर फॉरेस्ट गार्ड बनना है तो आपको रीजनिंग के क्वेश्चन करने हैं। ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिए गए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए प्रश्न संख्या इक्यावन से तिरपन तक नीचे एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक या अधिक पद रिक्त हैं, ठीक है, एक या अधिक पद रिक्त दिए गए विकल्प में से सही विकल्प चुनें जो दिए गए अनुक्रम को पूरा करेंगे, ठीक है। तो ये फर्स्ट सीरीज की बात कर रहे हैं। तो इक्यावन नंबर क्वेश्चन में आप लोग देखेंगे कि क्या हुआ है, बीच में जो क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है इसका तुम्हें आंसर फाइंड करना है। तो आंसर फाइंड करने के पहले तुम्हें देखना है इसमें चेंजेस क्या हो रहे हैं, तो किस सीरीज कैसे चल रही है, किसके अकॉर्डिंग चल रही है। तो हम मैं नोटिस करूंगा कि यहाँ पे फर्स्ट में देखेंगे कि आपका हंड्रेड हुआ है, फिर यहाँ पे वन हंड्रेड फिफ्टी मतलब सौ और एक सौ पंद्रह हो गया है। तो यानी कि कहीं पे ये कुछ एडिंग हो रहा है, कितना ऐड हो रहा है, पंद्रह ऐड हो रहा है, कितना ऐड हो रहा है, पंद्रह ऐड हो रहा है। फिर नेक्स्ट नंबर यहाँ पे फाइंड करना है, तो ये मुझे नहीं पता था। उसके बाद में नेक्स्ट के बाद जाएंगे तो यहाँ पे एक और एरो लगा के यहाँ पे आ जाइए, आप लोग करिए यहाँ कोशिश कि 150 हुआ है और 170, यानी कि कितना ऐड हुआ है, 20 ऐड हुआ है, कितना ऐड हुआ है, 20 ऐड हुआ है। फिर यहाँ पे आप नोटिस करेंगे तो कितना ऐड हुआ है यहाँ पे, यानी कि 170 में एक पंद्रह ऐड कर दें तो कितना हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा, एक सौ पचासी हो जाएगा। तो यानी इससे ये पता चल रहा है कि पंद्रह बीस पंद्रह बीस की एक सीरीज चल रही है, यानी कि इसमें आपका पंद्रह ऐड हुआ तो इसके बाद क्या ऐड होगा आपका, बीस ऐड होगा। कितना ऐड होगा, एक सौ पंद्रह में आप कितना ऐड कर देंगे, बीस ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा आपका, एक सौ पैंतीस हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक सौ पैंतीस हो जाएगा। और एक सौ पैंतीस में फिर आप पंद्रह ऐड करेंगे तो कितना, एक सौ पचास हो जाएगा। तो इससे क्लियर चलता है इसका आंसर, राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कौन सा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी बात कर लें यहाँ पे, तो ये आपका एक ए ई सीरीज चल रही है। तो यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन मार्क है इसका आंसर फाइंड करना है। तो सभी लोग जिसको भी सॉल्व करने, देखो आप लोग सॉल्व करते रहिएगा, अगर कोई आंसर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कर सकते हैं, ठीक है। आंसर आप लोग भी सॉल्व, अपनी अपनी पेन कॉपी उठा लीजिए, क्योंकि रीजनिंग के लिए पेन कॉपी बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए ए हुआ है, फिर एक है बी, बी, फिर सी, फिर यहाँ पे क्या सीरीज चलेगी आपकी, डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। फिर उसके बाद में देखिए ई एफ जी एच, क्या आएगा, एच आएगा। फिर आई जे के एल आएगा, क्या आएगा, एल आएगा। तो यानी कि डी एच एल, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। ये आपकी सीरीज चल रही है। चलिए सभी लोग तिरपन नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए, जितने लोगों को आता है तिरपन नंबर क्वेश्चन का आंसर, सभी लोग फटाफट। हाँ, बहुत ही बढ़िया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको डॉट कर दिया है। बहुत बढ़िया, काफ़ी लोग गलत करेंगे इस क्वेश्चन को। जो लोग बोल रहे हैं मेरी रीजनिंग बहुत अच्छी है, तो देखते हैं कितने लोग सही करते हैं इसको। सभी लोग इसका आंसर देखिए, कमेंट बॉक्स में आंसर देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ क्या चल रहा है। यहाँ पे एस को पकड़िए आप, किसको, एस को पकड़ना है। एस आपके यहाँ पे इस वर्ड में आपका फर्स्ट नंबर पे है, इस वर्ड में आपका सेकंड नंबर पे है, इस वर्ड में आपका थर्ड नंबर पे है, इस वर्ड में आपका फोर्थ नंबर पे है और इस वर्ड वर्ड में आपका फिफ्थ नंबर पे है। तो नेक्स्ट वर्ड आपका होगा तो किस नंबर पे होनी चाहिए एस, सिक्स्थ नंबर पे, यानी कि छठवें नंबर पे होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए किस, ये चार ऑप्शन दिए गए, चारों ऑप्शन में से किस में आपका एस जो है छठवें नंबर पे है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी को चेक करिए, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि एस आपका क्या है छठवें नंबर, यानी इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए 54 नंबर क्वेश्चन करिए। 54 नंबर की बात कर लें, यहाँ पे सभी लोग आप करके लिखा है कि 54 नंबर का आंसर क्या होगा। इसमें क्या लिखा है, नीचे दी गई श्रृंखला में गलत पद का ज्ञात करें। तो गलत पद आपको ज्ञात करना है, तो गलत पद की बात कर लें, यहाँ पे जो आपका रॉन्ग है उसका आंसर फाइंड। हाँ, तो आइए इसका आंसर बताएं। सभी लोग जितने लोग सॉल्व कर लिया उसका आंसर बताइए, इसमें कौन सा पद रॉन्ग है, सीरीज जो गलत चल रही है। तो हम इसमें क्या बता दें आपको, तो इसका राइट आंसर जिसको भी आता है सभी लोग कब एक बार कमेंट करिएगा कौन सा इसमें ऑप्शन गलत है, चार ऑप्शन। तो यहाँ पे एक नोटिस करिएगा कि ये आपका क्या हुआ है, फाइव है, क्या है, फाइव है। यहाँ पे कितना एडिंग हुआ होगा कि आपका जो थर्टीन हो गया है, तो फाइव पाँच में आपका कितना ऐड हुआ है, आठ ऐड हुआ, कितना, पाँच ऐड हुआ, हाँ पाँच। सब लोग बताइएगा फटाफट, आठ ऐड हुआ है, बिल्कुल पाँच नहीं आठ ऐड हुआ है, प्लस आठ चल रहा है, क्या चल रहा है, प्लस आठ। फिर उसके बाद में तेरह आठ, तेरह और छब्बीस के बीच का डिफरेंस कितना है, तो कितने का है, तेरह का डिफरेंस है, कितने का, तेरह का डिफरेंस है। और उसके बाद में छब्बीस और पंद्रह के बीच का डिफरेंस क्या है, छब्बीस और पचपन के बीच का डिफरेंस, सभी लोग बताइएगा।
अब यहाँ पे आप लोग पकड़ लिए होंगे कि सीरीज कौन सी चल रही है, यानी कि आठ पाँच तेरह, तेरह और पाँच यहाँ पे क्या होना चाहिए था, अठारह होना चाहिए था, अठारह, अठारह और पाँच क्या होगा, प्लस तेईस होगा, क्या होगा, प्लस तेईस होगा। तो यानी कि अगर मैं इस सीरीज में ऐड करता हूँ और यहाँ पे इसका बीच में डिफरेंस देखेंगे तो प्लस किसका चल रहा है, प्लस पाँच का डिफरेंस चल रहा है, प्लस पाँच का डिफरेंस चल रहा है और प्लस पाँच का डिफरेंस चल रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग आप इसको आंसर इसका क्या करेंगे, तो यहाँ पे नोटिस करेंगे कि अगर ये पचपन नंबर जो है ये इसमें अगर आप हम ऐड करेंगे आठ, फिर पाँच ऐड करेंगे तेरह हो जाएगा, तेरह में होना चाहिए छब्बीस, छब्बीस सही है ना, फिर यहाँ पे अठारह ऐड होना चाहिए, तो यानी छब्बीस में आप अठारह ऐड करेंगे तो क्या यहाँ पे होना चाहिए, चौवालीस होना चाहिए, लेकिन है क्या पचपन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइंड करें, हाँ चलिए सभी लोग इसका आंसर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पचपन नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, सभी लोग फटाफट करिएगा पचपन नंबर क्वेश्चन का आंसर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा सभी लोग एक बार बताइए। हाँ यहाँ पे नोट्स के मैं बता दूं क्या चल रहा है। देखिए M N O, M N O चल रहा है, फिर यानी एक एक वर्ड चला, फिर उसके बाद में यहाँ से एन से फिर स्टार्टिंग हो गया, एन ओ पी क्यू, ठीक है, यहाँ पे क्यू से स्टार्टिंग हुआ, यानी कि चार वर्ड, यानी कि पहले तीसरा फिर चौथा फिर ओ से स्टार्टिंग हुआ है, यानी कि पहले एम को लिया गया था, एम एक से वर्ड बन गया, अब एन से बन गया, अब ओ से बनाना है। तो ओ की बात करेंगे तो ओ पी क्यू आर, ठीक है, आर एस, यानी कि पहले तीन का बनेगा वर्ड, फिर चार, फिर पाँच, अब नेक्स्ट वर्ड जो बनेगा छठा, यानी कि छः ऑप्शन छोड़ गए हैं, तो यानी कि आर हो गया। अब आर के बाद यहाँ पे हम किस वर्ड को लेंगे, तो पी को लेंगे। देखो एम हो गया आपका, एन हो गया, ओ हो गया, फिर आपका क्या बचा, हाँ एम एन ओ हो गया। अब एन भी रिपीट हो चुका है यहाँ पे, ओ भी रिपीट है, यहाँ पी रिपीट होगा उसके बाद में, तो यानी क्या यहाँ पे होगा पी क्यू आर एस और टी, ठीक है। हाँ सभी लोग, हाँ इसका राइट आंसर क्या होगा पचपन नंबर का, P Q R S T U, यानी कितने हैं यहाँ पे पाँच हुए ना, छः छोड़ा गया है तो छः यू, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, मतलब तीन चार पाँच छः, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। जितने लोग ऑप्शन नंबर सी लगा रहे हैं उनका राइट आंसर सही है। निम्नलिखित में से कौन, कौन सा वैसा ही जैसे कि जूट, कॉटन और उलन है, तो उसी तरीके का यानी कि चारों में से कौन सा वर्ड है, तो ये बात करेंगे। देखो ये आपके क्या हैं, जूट है, कॉटन है और उलन, ये तीनों क्या हैं आपके, सभी लोग बताइएगा। छप्पन नंबर में ये रेशे हैं, प्राकृतिक रेशे हैं, तो इसमें से ऐसा कौन सा चारों में से जो प्राकृतिक रेशे, तो आपका सिल्क जो है आपका एक प्राकृतिक रेशा, ऑप्शन नंबर डी जो है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा। चलिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पे 57 से लेकर 58 तक दी गई समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों का विकल्पों में से नहीं दिया गया है, जो विकल्प नहीं दिया गया है उस सब संख्या क्या ज्ञात करना, जो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बनाए गए उस संख्या को यहाँ पे ज्ञात करना है क्या होगा। तो यहाँ पे आप फर्स्ट नंबर के सत्तावन नंबर का आंसर सभी लोग दीजिएगा। तो ये देखिएगा तीन है और तीन से दो सौ तैंतालीस कैसे बना है तो ये फाइंड करना है पहले, फिर जैसे ये इस दो सौ तैंतालीस बना है उसी के अकॉर्डिंग ये आपका बनेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे तीन की पावर कितने पावर, तीन की पावर अगर फाइव करें यानी कि तीन की गुणा कितनी बार कर दें, पाँच बार, तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, ठीक है, पाँच बार गुणा करेंगे तो क्या आएगा आपका दो सौ तैंतालीस आएगा। इसी के अकॉर्डिंग अगर पाँच की गुणा आप पाँच कितनी बार करें, पाँच बार करेंगे तो क्या आएगा, सभी लोग गुणा करके बताइएगा, पाँच की गुणा अगर पाँच बार करेंगे तो क्या आएगा, तो हाँ सभी लोग इसका आंसर इकतीस सौ पच्चीस जितने लोग बता रहे हैं बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा। चलिए आप, आप लोग बताइए कि पुस्तक लेखक से संबंधित है, ठीक है, सिनेमा किससे संबंधित है। पुस्तक जिस प्रकार लेखक से संबंधित है तो सिनेमा आपका उस किस प्रकार संबंधित है, किससे संबंधित है, तो हाँ बिल्कुल निर्देशक से, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जितने लोग दे रहे हैं उनका आंसर सही है, ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पे आप देखिए आ जाइए, इसका आंसर देना आप लोगों को कि पर, पर्ल मीनार, ठीक है, स्काई मीनार से ऊंची है, लेकिन हाँ ये इसको आपको बनाना पड़ेगा, सभी लोग एक पेन कॉपी उठा लीजिए, फिर इसका आंसर देना आपको। तो मैं इसको आपको बना के दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। सभी लोग क्या करना है, पहले बोला गया आपका पर्ण मीनार, किसको बोला गया है, पर्ल मीनार को बोला गया है। हाँ तो इसको सब लोग बना के दिखाइए। तो पर्ल मीनार स्काई मीनार से ऊंची है, तो सभी लोग पहले क्या करेंगे, पर्ल मीनार से, पर्ल मीनार जो है स्काई मीनार से ऊंची है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा अब जो भी बनाएंगे आप लोग थोड़ा गैप गैप दे के बनाइएगा, एक ही में मत बनाइएगा। तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिए पर्ल, ठीक है, शॉर्टकट में हम लिखेंगे पर्ल लिख लिया, ठीक है। पर्ल मीनार जो है किससे ऊंची है आपकी, स्काई मीनार से ऊंची है, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा नीचे आपका स्काई, क्या हो जाएगा, स्काई हो जाएगा। फिर उसके बाद में स्काई के बाद में अब फिर क्या बोला गया है आपका, लेकिन यूनिटी मीनार से छोटी है, कौन, पर्ल मीनार, यूनिटी मीनार से छोटी है। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए यूनिटी, यूनिटी, ठीक है, यूनिटी मीनार से छोटी है। फिर आप फिर बोला गया है यूनिटी मीनार से छोटी है, यूनिटी मीनार और तथा साइबर मीनार की ऊंचाई समान है, मतलब कि जो यूनिटी मीनार है और साइबर मीनार की क्या है ऊंचाई बराबर है, दोनों की ऊंचाई क्या है बराबर है। पर्ल मीनार इंडिस मीनार से छोटी है, पर्ल मीनार जो है इंडिस मीनार से छोटी है केवल, तो इंडिस मीनार से छोटी है, तो इंडिस यहाँ पे क्या लिख देंगे, इसके बीच में लिख देंगे इंडिस, ठीक है, एंडिस मीनार से छोटी है। अब इन इमारतों में से दूसरी सबसे छोटी इमारत की है कौन है, नीचे से देखना है तो पहले सबसे छोटी कौन सी स्काई होगी और दूसरी छोटी कौन सी होगी, पर्ल मीनार होगी। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, देखिए अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है तो एक बार लाइक जरूर करिएगा। किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उसको सुधार करने की कोशिश करूंगा, आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करूंगा। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए साठ नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए सभी लोग। तो यहाँ पे देखिएगा, अव्यवस्थित अक्षरों को उनके स्वाभाविक क्रम में पुनर्व्यवस्थित करें तथा असंगत चुनें। ठीक है, तो यहाँ को सही क्रम में आपको लगाना, मतलब कि ये जो स्पेलिंग्स लिखी हुई हैं उल्टा सीधा लिखी हुई हैं, इनको एक स्पेलिंग बनाना है तुमको पहले, फिर उसके बाद में आपको सही बताना है इसमें कौन सी सेम है और कौन सी अलग है। तो हम मैं बात करूंगा इसकी, तो ये आपका क्या कौन सा स्पेलिंग है, अगर इसको आप सही करेंगे तो S Q U A R E यानी क्या बन जाएगा, स्क्वायर, यानी कि वर्ग बन जाएगा। क्या बन जाएगा, स्क्वायर मतलब क्या होता है, वर्ग। ठीक है, फिर यहाँ पे इसको पॉली, इसको सही करेंगे तो ये पॉलीगॉन बन जाएगा। पॉलीगॉन यानी क्या मतलब क्या होता है, बहुभुज। क्या, बहुभुज। ठीक है, बहुभुज। ठीक है, तो ये आपका पॉलीगॉन बन जाएगा। और इसको देखेंगे आप लोग, सबको दिख गया होगा कि ये रेक्टेंगल बन रहा है। क्या बन रहा है, रेक्टेंगल, यानी कि आयत बन रहा है। क्या बन रहा है, आयत की स्पेलिंग बन रही है। तो यहाँ पे इसको चेक करेंगे, यानी कि आप लोग तीनों देख रहे हैं कि ये कहीं ना कहीं एक फिगर से रिलेटेड आ रहे हैं, मैथ से रिलेटेड आ रहे हैं। लेकिन ये जो आपका सेंटेंस है, यानी कि इसको अगर आप सही करेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, ग्रेटनेस हो जाएगा, यानी कि महानता। क्या हो जाएगा, महानता हो जाएगा। ग्रेटनेस मतलब क्या होता है, महानता। तो यानी कि ये ऑप्शन नंबर आपका डी अलग है। क्या है, डी अलग है। ठीक है, चलिए आइए क्वेश्चन नंबर 61 से 63 तक करते हैं। इन चारों में से चार ऑप्शन दिए गए, चारों में से कौन सा अलग है वो बताना है। तो देखिएगा आप लोग इकसठ नंबर का सभी लोग आंसर करिएगा, जिनको आता करिएगा सफल लोग सभी लोग एक बार कमेंट करके बताइएगा। आप लोग वीडियो पसंद आए सभी लोग लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा, शेयर कर दीजिएगा प्लीज़। ठीक है, फुटबॉल, हॉकी, शतरंज और बेसबॉल, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसमें बताना है कौन सा अलग है। तो अलग की बात करेंगे तो जो फुटबॉल है आपका और हॉकी है और बेसबॉल की बात करेंगे तो ये आउटडोर गेम है। क्या है, आउटडोर गेम। और शतरंज आपका क्या है, इंडोर गेम है। तो इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर सी अलग हो जाएगा। चलिए बासठ नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे ये क्या है, आठ का स्क्वायर है, ये क्या है, सात का स्क्वायर है और ये क्या है, छः का स्क्वायर है। ये लेकिन नौ का स्क्वायर नहीं है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए अलग हो गया, साफ साफ दिख गया था, ऑप्शन नंबर ए अलग हो जाएगा। फिर यहाँ पे आ जाइएगा, इसमें चारों में चेक करना है अलग कौन सा। तिरसठ नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। तो यहाँ पे डब्ल्यू एक्स यानी कि क्या हुआ, माइनस एक हुआ है, जी एच यानी कि माइनस एक हुआ है, एन ओ माइनस एक हुआ है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे माइनस एक नहीं, यानी कि डी डब्ल्यू यानी कि क्या हुआ, डी ई यानी कि प्लस एक हुआ है, इसमें प्लस यानी कि इसके अकॉर्डिंग आपका तिरसठ नंबर अलग हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका तिरसठ, हाँ ऑप्शन नंबर ए सही अलग अलग हो जाएगा। ठीक है, आइए आपको यहाँ पे निम्नलिखित में से अंशों को पढ़ें और इस प्रकार आधारित निम्न तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मतलब आपका जो डायग्राम यहाँ से बनेगा, जो बोला गया है, उसमें से आपके इसके तीन क्वेश्चन दिए गए, इन तीनों क्वेश्चन के आपको आंसर देने हैं। तो सभी लोग पेन कॉपी उठा लीजिए, इसके मैं आंसर डायग्राम बना के दिखा दूंगा, आपको इसके आंसर देने होंगे। तो आंसर आपको सभी लोगों को देना है कमेंट बॉक्स में। सभी लोग पेन कॉपी सभी लोग फटाफट उठा लीजिए, क्योंकि इसके आपको फिगर देखना होगा तभी आप आंसर देने पाएंगे। तो आंसर की बात करें, बोला गया है विनय, विनोद, विकास, वासु, वैभव, वरुण और विशाल एक वृत्त में केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। किसकी ओर बैठे हैं? केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। अब यहाँ पे नोटिस के लिए कितने लोग हैं पहले, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात लोग हैं। कितने लोग हैं? सात लोग हैं। फिर अब दूसरी लाइन से स्टार्टिंग करेंगे तो अब यहाँ पे क्लियर हो गया कि ये किसकी तरफ बैठे हैं, केंद्र की ओर बैठे हैं। कितने लोग हैं? सात लोग। सबसे पहले ये इस फिगर में ये पता करना होता है। फिर आपको अब लगाना कैसे है, तो लगाने की बात करेंगे। सेकंड नंबर सीरीज को पढ़िएगा, वासु विकास के दाएं और तीसरे बैठा है, लेकिन बनाने से पहले सात लोगों को आप बैठा दीजिए। ऐसे इस तरीके का आप डायग्राम बनाइएगा, छोटा सा बनाइएगा जिसमें लिखने में आसानी रहे आप लोगों को। हाँ, इस तरीके का बनाइएगा सब, एक सेकेंड, वन सेकेंड, ठीक है। हाँ, यहाँ पे बना लीजिए जिसमें आपको आसानी रहेगा। ठीक है, ये कितने बैठ गए? छः लोग बैठ गए। इस तरीके बने छः लोग बैठ गए। अब हैं कितने? सात लोग। तो कहीं पे आप यहाँ पे बैठा दीजिए। ठीक है, सात लोग हो गए। ठीक, अब सात लोगों की बात यह केंद्र की ओर मुँह करके बैठे, यानी कि किधर बैठे होंगे? ऐसे, ये आप इस तरीके से बैठे होंगे सभी लोग। कैसे बैठे होंगे? इस तरीके से बैठे होंगे, यानी केंद्र की ओर, इस पॉइंट की ओर मुँह करके बैठे हैं। ठीक है, केंद्र की ओर। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि क्या बोला गया, वासु विकास के दाएं तीसरे बैठा है, यानी कि विकास को अगर हम यहाँ पे बैठा देते हैं, ठीक है, विकास को अगर हम यहाँ पे बैठा दें, ठीक है, यहाँ पे विकास ये बैठा हुआ है, इसके दाएं तीसरे, दाएं तीसरे यानी केंद्र की ओर बैठा बैठा है, तो दायां कौन सा होगा? ये इसका होगा। तो दाएं तीसरा यानी कि एक, एक दो तीन, यहाँ यहाँ पे कौन बैठा हुआ है? वासु बैठा हुआ है। कौन बैठा है? वासु बैठा हुआ है दाएं तीसरे स्थान पर। ठीक है, सभी लोग सही समझ लीजिए, पेन कॉपी उठा लीजिए वरना दिक्कत हो जाएगी। वासु बैठा हुआ है। फिर उसके बाद में नोटिस करेंगे आप लोग कि वरुण विनय के बाएं दूसरा और विशाल के दाएं दूसरा, तो इस तरीके से बैठा लिया वरुण को कि वो विनय के बाएं दूसरा हो और विशाल को विशाल के दाएं दूसरा। तो मैं क्या करूं यहाँ पे, अगर हम किसको, वरुण को, वरुण को यहाँ पे कहाँ बैठा दें, अगर मैं वरुण को हाँ सभी लोग आप को बताइएगा कि वरुण को कहाँ बैठा लेंगे। हाँ, बिल्कुल, वरुण को अगर मैं यहाँ बैठा लूँ, कहाँ? वह यहाँ बैठा लेता हूँ वासु के पास में, क्योंकि वरुण यहाँ बैठ गया। अगर वरुण यहाँ बैठ जाता है तो बोला गया है कि वरुण विनय के बाएं दूसरा, तो विनय कहाँ होगा जो उसका बाएं, तो अगर विनय यहाँ बैठ जाए, कहाँ बैठ जाएगा? विनय यहाँ बैठ गया तो इसका बायां दूसरा यानी कि ये हो जाएगा एक दो, ये विनय बाएं दूसरा बैठ गया वरुण, ठीक है। अब दाएं दूसरा किसके था? विशाल के, तो विशाल को कहाँ बैठा जाए? जो उसके दाएं, तो यानी कि विशाल कहाँ बैठेगा? यहाँ बैठेगा विशाल, ठीक है। तो इसका दायां दूसरा ये हो जाएगा। फिर उसके बाद में आप लोग बताइएगा क्या बोला है, वैभव विनोद के दाएं तीसरा है और वरुण के निकटतम पड़ोसी नहीं है। कौन? वैभव जो है किसके निकटतम पड़ोसी नहीं है? किसके? वरुण के। तो वैभव यहाँ नहीं बैठेगा, कहाँ बैठेगा? यहाँ बैठ जाएगा वैभव, वैभव आपका यहाँ बैठ जाएगा। और फिर उसके बारे में बोला है वह विनोद के दाएं तीसरा, यानी कि विनोद अगर यहाँ बैठा हुआ है, विनोद अगर यहाँ बैठा हो उसका दाएं तीसरा आपका कौन है? वरुण है, बिल्कुल सही, ठीक है। और विनोद वैभव के दाएं तीसरा और वरुण के निकटतम पड़ोसी नहीं है, तो वरुण के निकटतम पड़ोसी नहीं, तो आपका ये डायग्राम कंप्लीट हो गया। अब आपके के आंसर देने हैं, आपके चौंसठ नंबर क्वेश्चन का आंसर देना है। तो चौंसठ नंबर का आंसर आपको क्या पूछा गया? विनोद के दाएँ, विनोद के दाएँ दूसरा कौन है? तो विनोद के दाएँ दूसरा आप लोगों ने डायग्राम बना ही लिया होगा, तो देखिएगा विनोद के दाएँ दूसरा कौन सा है। तो दाएँ दूसरे की बात करेंगे तो आपका कौन है? वासु है। कौन है? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन की बात कर लेंगे तो वरुण के बाएँ तीसरा कौन है? वरुण के बाएँ तीसरा कौन है? तो बाएँ तीसरा कौन सा है? सभी लोग बताइएगा इसका आंसर। हम्म, तो वरुण के बाएँ तीसरा, अब अपने डायग्राम में सब लोग चेक कर लीजिए। तो बाएँ तीसरे की बात करेंगे तो कौन हो जाएगा आपका? हम्म, वरुण के पूछा गया है, तो वरुण के बाएँ तीसरा कौन सा हो जाएगा? तो वैभव हो जाएगा। कौन? वैभव, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, बिल्कुल सही। अब विकास के तुरंत दाएँ कौन है? तो विकास के तुरंत दाएँ कौन है? वैभव है। कौन है? वैभव, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे आपको सिक्सटी सेवन नंबर का आंसर देना है। निम्नलिखित अंक अनुक्रमांक में कितने ऐसे सम अंक हैं जो उसके ठीक पहले आने वाले अंक से पूर्णतया विभाजित हैं किंतु ठीक बाद आने वाले अंक से विभाजित नहीं। तो यानी कि उसे ठीक ऐसा कुछ सम अंक बताना है जो अंक पहले वाले अंक आने से विभाजित होता है, जो लास्ट बाद में आया है उससे उसके पास विभाजित नहीं होता है। तो यहाँ पे आप लोग नोटिस करेंगे सर, यहाँ पे तो सम अंक को पहले नोटिस कहाँ है, तो सम अंक की बात करें एक ये बन रहा है कि यानी कि आठ जो है सम अंक है और उसके पहले दो से विभाजित हो जा रहा है लेकिन तीन से विभाजित नहीं हो रहा, तो एक तो ये बन गया। फिर उसके बाद में आप देखेंगे कौन सा एक ये है, कौन? दो, दो जो है, हाँ क्या दो चार से विभाजित हो जा रहा है, आप लोग देखिएगा।
इसमें आप लोगों को बताना है कितने जोड़े ऐसे हैं जो विभाजित हो जा रहे हैं। सिक्सटी सेवन नंबर, हाँ इसका आंसर दीजिए सिक्सटी सेवन नंबर का आंसर। चार, हाँ बिल्कुल सही, पड़ोस पास में ही दिख गया। चार आठ, हाँ यानी कि आठ जो है चार से विभाजित हो रहा है लेकिन नौ से विभाजित नहीं होगा, यह नहीं है आपका, यानी कि दो ऐसे जोड़े हैं जो आपके विभाजित हो जाए, यानी कि ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। फिर सिक्सटी एट नंबर की बात कर लें, यहाँ पे देखिएगा सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन का, तो इसका आप लोगों को रैंकिंग का एक चैप्टर है, कौन सा रैंकिंग का, सभी लोग इसका इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कर, करके दिखाएं। मैं आंसर बता दे रहा हूँ, आप लोग इसको सॉल्विंग करके कमेंट बॉक्स में दिखाना है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। चलिए सिक्सटी नाइन नंबर का क्या हो जाएगा, निश्चित में क्लियर। अब देखिए यहाँ पे दो दो वर्ड दिए गए, किसी एक वर्ड को पकड़ लीजिए आपको सॉल्विंग हो जाएगी। यहाँ पे देखिएगा सी और डी चल रहा है, एल एम चल रहा है, ई एफ चल रहा है, ए बी हो रहा है और आर एस चल रहा है, यानी कि प्लस एक प्लस एक प्लस एक हो रहा है। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ प्लस एक करना है, ठीक है। जो फर्स्ट का है वो लास्ट में जाएगा, तो यानी कि लास्ट में क्या जाएगा, S T, S T last में हो जाएगा। फिर, फिर टी का क्या होगा, टी यू, यू हो जाएगा। फिर उसके बाद में ए बी हो जाएगा, फिर एल एम हो जाएगा, ई एफ हो जाएगा। यानी कौन सा आपका सर बन रहा है, F M B U T, कौन सा ऑप्शन होगा इसमें, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए आपके लिए मैट्रिक्स से क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है क्या करना है। सभी लोग जा, सभी लोग एक बार आंसर इसका दीजिए कि जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह पे कौन सा आएगा। हम सॉल्विंग करके बता देंगे। अगर आप आठ ग्यारह और सोलह, आठ ग्यारह सोलह को ऐड करते हैं तो कितना हो जाता है, पैंतीस हो जा रहा है। कितना, पैंतीस हो जा रहा है। इसी तरह अकॉर्डिंग आप सत्रह दस और आठ को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे भी पैंतीस लाना है, यानी कि दस और ग्यारह को ऐड किया तो कितना हो गया आपका, इक्कीस हो गया। कितना हो गया, इक्कीस हो गया। तो आपको पैंतीस लाना है, तो यानी कि पैंतीस से घटा दीजिए, तो पैंतीस से घटाओगे कितना बचेगा, पाँच से एक जाएगा, क्या बचेगा, चार, और तीन से दो गया एक, यानी कि चौदह, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। समय थर्टी फाइव बन रहा था। चलिए ये डायग्राम है, आप लोग सभी लोग इसका बताइए कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रतिरूप को पूरा करेगी। इसमें कौन सी आकृति जो है आपको पूरा करेगी, इसके सारे ऑप्शन दिखा दे रहे हैं पूरा, आप सही से दिखा आप लोगों को। सभी लोग बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। मैं इसका राइट आंसर बता दूं, ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है कंप्लीट कर रहा है। चलिए आपके लिए 75 नंबर क्वेश्चन का आंसर है, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच में संबंध निरूपित करता है। तो नागरिक, शिक्षित और मनुष्य को कौन सा जो डायग्राम है उसको सही निरूपित करता है? तो मैं सही निरूपित की बात करेंगे, जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका डायग्राम सही निरूपित करता है, ऑप्शन नंबर बी है। तो चलिए दोस्तों, ये आपके रीजनिंग के क्वेश्चन थे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक बार लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। इसकी पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम लिंक पे और व्हाट्सएप ग्रुप लिंक पे मिल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।